जय हिंद साथियों। तो 10 लाख भर्ती देने का वादा जो केंद्र सरकार द्वारा किया गया था, उसके चयन की प्रक्रिया का शुभारंभ कल 22 अक्टूबर को होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, फाइनल पीएमओ द्वारा अर्थात पीआईबी द्वारा एक प्रेस रिलीज जारी किया गया है, जिसमें यह बताया गया है कि प्रधानमंत्री 22 अक्टूबर को 10 लाख कर्मियों के लिए भर्ती अभियान, जिसे रोजगार मेला कहा जाएगा, उसका शुभारंभ करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं फाइनल ये ऑफिसर जारी किया गया है। इसमें किन विभाग में भर्ती होनी है वो भी बताया गया है। तो आज की इस वीडियो में किन विभागों में भर्ती होनी है, कितनी वैकेंसी होनी है और डिटेल्स कब तक आ सकता है, भर्ती का पोस्ट वाइज अर्थात सब कुछ डिटेल्स कब तक आएगा, तो उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले देखिए, ये जो नोटिस जारी किया गया है ये बिल्कुल ऑफिशियल है, जिसमें इसके बारे में बताया गया है कि कल इसका शुभारंभ होगा और इसमें सभी विभाग के बारे में भी बताया गया है। तो सबसे पहले देखिए, कल प्रधानमंत्री इसका शुभारंभ करेंगे और पहले चरण में 75,000 नई नियुक्तियां की जाएंगी। अर्थात इसमें यह बताया गया कि कल जो है वो 75,000 लोगों को ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। इसी के साथ इस मिशन मोड की शुरुआत होगी। तो देखिए, सबसे पहले कल ये भर्ती हो चुकी है, अब ये भर्ती नहीं आएगी। अब ये जो काउंट करेंगे ये 75,000 इसमें काउंट कर लेंगे कि हमने 75,000 वैकेंसी दे दी, अब 9,25,000 भर्ती हमें और करानी है। तो यहाँ पर देखिए, भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए चयन प्रक्रिया को सरल और तकनीकी रूप से सक्षम बनाया गया है। तो यहाँ पर इनका कहना है कि जो इसका सिलेक्शन का प्रोसेस है, जो चयन प्रक्रिया है, उसे यहाँ पर ईजी किया गया है, सरल किया गया है और तकनीकी किया गया है। सिंपल सा आपको पता होगा कि अब सभी एग्जाम ऑनलाइन ही हो गए, तो सभी तकनीक वो तो पहले से ही है। उसके बाद यहाँ पर देखिए कि यह कार्यक्रम युवाओं को नौकरी के अवसर प्रदान करने और नागरिक कल्याण सुनिश्चित करने के लिए सरकार की निरंतर प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर इन्होंने अपने बारे में बताया है कि हम रोजगार देने के लिए प्रतिबद्ध है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपको भी शायद पता होगा कि ये लगभग कोई एक पहला कदम होगा जो कि युवाओं के लिए किया गया है रोजगार देने के लिए। ये ऐसा पहला एक मिशन होगा जो सरकार आई अभी 10 साल से। आपको पता होगा कि railway ग्रुप डी की जो भर्ती हुई थी 2019 से, उसके बाद अब उसका एग्जाम कंडक्ट कराया, 3 से 4 साल में भर्ती के एग्जाम कंडक्ट कराए जा रहे हैं। तो यहाँ पर हालत बहुत ही ख़राब है। ये लगभग पहला कदम होगा जो कि ऐसा किया जा रहा है, वो भी जब ये कंडक्ट करा ले फाइनल पूरी तरीके से तो ही लोगों को विश्वास होगा। तो यहाँ पर देखिए, इसमें ये बताया गया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए, इसमें विभाग बताए गए हैं। अब यहाँ पर इसमें जो बताया गया है कि देश में 38 मंत्रालयों में भर्ती होगी। तो 38 मंत्रालयों में आपको पता होगा कि बहुत सारे मंत्रालय हैं जिसमें वैकेंसी आती रहती है। जो यहाँ पर जिसमें ज़्यादा वैकेंसी आती है लोगों का उस पर फोकस होता है।
तो यहाँ पर बताया गया कि इसमें जो लेवल होंगे वो समूह ए, समूह बी, उसके बाद समूह सी, और यहाँ पर जिन पदों पर नियुक्तियाँ की जा रही है उसमें केंद्रीय सशस्त्र बल, उसके बाद उप निरीक्षक, कांस्टेबल, एलडीसी, स्टेनो, पीए, आयकर निरीक्षक, एफडीएस तथा अन्य शामिल है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि केंद्रीय सशस्त्र बल अर्थात यहाँ पर जितने भी पैरामिलिट्री फोर्सेस हो गए, C I S F, B S F, S S B, उन सभी में भर्ती होगी। उसके बाद उपनिरीक्षक अर्थात एसआई, उसके बाद कांस्टेबल, एलडीसी, स्टेनो, उसके बाद यहाँ पर एमटीएस के वैकेंसी होंगी। अब यहाँ पर कांस्टेबल के जो वैकेंसी इसमें दिए गए हैं तो इसमें SSC जीडी के तहत भर्ती कराई जाएगी। और यहाँ पर आपको पता होगा कि जो ये आती है वैकेंसी एसआई की, ये भी SSC सीपीओ एसआई उसके तहत भर्ती होती है। और अदर वैकेंसी आती रहती है जैसे C I S F, B S F, तो वो जो है वो उन्हीं के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। यहाँ पर वो बातें भी बताई गई हैं कि ये भर्तियां मंत्रालयों और विभाग द्वारा मिशन मोड के तहत या तो स्वयं या फिर यूपीएससी, SSC, railway भर्ती बोर्ड जैसी एजेंसियों के माध्यम से की जा रही है। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि या तो आयोग स्वयं करेगा अर्थात विभाग स्वयं करेगा या फिर इन एजेंसियों को दिया जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर देखिए इन एजेंसी को जो दिया जाता है उसमें ज़्यादा वैकेंसीज होती है और जो स्वयं विभाग द्वारा किया जाता है वो उसमें कम वैकेंसी होती है। जैसे सी I S F है, एस सी एम का हो गया, B S F, H C M का हो गया, तो वो सब विभाग द्वारा किया जाता है तो उसमें कम वैकेंसी होती है, इसलिए उनके द्वारा संपन्न करा लिया जाता है। किंतु जिसमें ज़्यादा वैकेंसी होती है वो एजेंसी को सौंप दिया जाता है, जैसे आरआरबी हो गया, SSC हो गया, यूपीएससी हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो आएगी वो railway में होगी। railway में अभी डेढ़ लाख वैकेंसी होनी है, तो railway में डेढ़ लाख वैकेंसी आएगी। और फ्रेंड्स SSC की बात करें तो करंट में जो SSC द्वारा बताया गया है कि तिहत्तर हज़ार कुछ पदों पर इसमें वैकेंसी होगी। उसके बाद यूपीएससी द्वारा वैकेंसी आती रहती है। इसमें आपको पता होगा कि जो सीएपीएफ की वैकेंसी कराई जाती है तो वो यूपीएससी द्वारा भी कंडक्ट कराई जाएगी। तो टोटल मिलाकर जितने भी भर्ती होंगी टोटल दस लाख वैकेंसी होगी। अब आपको आपके क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग पता करना है कि आप किसके लिए एलिजिबल हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन के बारे में भी कुछ बता देता हूँ कि सिंपल सा देखिए फ्रेंड्स, अगर आप टेंथ या फिर ट्वेल्थ पास हैं या फिर ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो ऐसे कैंडिडेट मैक्सिमम है जो कि टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं और ग्रेजुएशन कर रहे हैं या फिर उनका ग्रेजुएशन कंप्लीट है, तो ऐसे कैंडिडेट इसमें ज़्यादा हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप सिंपल सा टेंथ एंड ट्वेल्थ पास हैं तो सबसे पहले मैं टेंथ एंड ट्वेल्थ पास वालों के लिए बता देता हूँ। तो अगर आप टेंथ एंड ट्वेल्थ पास हैं तो आप railway में अप्लाई कर पाएंगे, अर्थात railway ग्रुप डी में अप्लाई कर पाएंगे और एएलपी में भी अप्लाई कर पाएंगे टेक्नीशियन में। तो उसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट SSC जीडी में भी अप्लाई कर पाएंगे, उसके बाद आरपीएफ में भी अप्लाई कर पाएंगे, railway प्रोटेक्शन फोर्स में जो वैकेंसी आती है उसमें में भी अप्लाई कर पाएंगे, उसके बाद सीएचएसएल में अप्लाई कर पाएंगे, उसके बाद SSC MTS में अप्लाई कर पाएंगे, उसके बाद Delhi Police कांस्टेबल में अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद जो वैकेंसी आती रहती है एचसीएम अर्थात हेड कांस्टेबल के सभी विभाग में, चाहे हम सी I S F की बात करें बीएसएफ की, तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आप ट्वेल्थ पास हैं। तो tenth and twelfth pass candidate इतने विभाग में अप्लाई कर पाएंगे। बाकी हम बात करते हैं ग्रेजुएशन के लिए, तो ग्रेजुएशन के लिए आप जो है सीजीएल में अप्लाई कर सकते हैं। यूपीएससी सीएपीएफ में वैकेंसी आती है उसमें अप्लाई कर पाएंगे। SSC सीपीओ एसआई की वैकेंसी आती है उसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो और अदर वैकेंसी आती है जो कि इसके तहत कराई जाती है, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी सारी वैकेंसी नहीं पता है, वैकेंसी आती रहती है तो मैं आप लोगों को अपने चैनल पर इन्फॉर्म करता रहता हूँ। किंतु यहाँ पर देखिए मैक्सिमम कैंडिडेट इस वैकेंसी में एलिजिबल होंगे। अब इस वैकेंसी में जो एलिजिबल होंगे उन्हें अब ये डाउट आएगा कि वो किसकी तैयारी करें, railway की करें, ssc की करें या फिर police कांस्टेबल की करें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक कॉमन सा चीज़ बता रहा हूँ कि आप सभी की तैयारी कीजिए, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग जो है आप सभी में फॉर्म डालेंगे, कोई भी हो सभी में फॉर्म फिल करता है। बहुत सारे लोग कहेंगे मैं नहीं करता, लेकिन करते हैं। तो मैक्सिमम सभी लोग सभी में अप्लाई करते हैं। तो मैं आपको एक कॉमन सी चीज़ बता रहा हूँ कि आप इस सब्जेक्ट पर फोकस कीजिए जिससे कि आपके सभी एग्जाम क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए अपने सिंपल सा मैं आपको तीन सब्जेक्ट पर फोकस करने को कहूँगा। पहला हो गया मैथमेटिक्स, अर्थात अर्थमेटिक जो अंकगणित होता है उसे आपको कंप्लीट करना है। उसके बाद सेकंड आपको रीजनिंग को कंप्लीट करना है। उसके बाद आपको जीके जीएस। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको वैकेंसी की तैयारी नहीं करनी है, आपको इन तीनों सब्जेक्ट की तैयारी करनी है। अगर आप इन तीनों सब्जेक्ट पर अच्छा पकड़ बना लेते हैं, आपका ये तीनों सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाता है, तो इसमें से सभी एग्जाम आपके क्लियर हो जाएंगे। तो इसलिए फ्रेंड्स आप लोग वैकेंसी को लेकर टारगेट ना करिए कि हम इसमें अप्लाई कर रहे हैं इसके अकॉर्डिंग पढ़ेंगे, आप अपने अकॉर्डिंग पढ़िए। उसके बाद किस में अप्लाई करना है वो वैकेंसी आएगा तो आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए आप सबसे पहले इसमें फोकस कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स मैथमेटिक्स एंड रीजनिंग और ये जनरल अवेयरनेस सभी वैकेंसी में आते हैं। और बात यहाँ पर फंसती है इंग्लिश एंड हिंदी की। तो देखिए अगर आप ssc जीडी में अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर हिंदी पूछता है, तो फ्रेंड्स उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। वो वैकेंसी आने के बाद आप डिसाइड कर लेंगे कि हमें किस में पढ़ना है, हमें हिंदी को कितने दिन में कवर कर सकते हैं या फिर इंग्लिश को कितने दिन में कवर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप इन तीनों पर फोकस कीजिए। बाकी आप वैकेंसी की चिंता छोड़ दीजिए कि हमें किस में अप्लाई करना है, किसका वैकेंसी का हम वेट करें, किसकी तैयारी करें, तो वो सब कुछ आप छोड़कर इन तीन विषय पर फोकस कीजिए। जहां से आपको जो मिले वो पढ़ लीजिए, कहीं से भी आप पढ़ सकते हैं, यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, तो वहां से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सिंपल सा आप इन्हीं पर फोकस कीजिए, चाहे जो बुक ले लीजिए वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा बुक पढ़ना अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स मैं सिंपल सा यही कहूँगा, वैकेंसी आने वाली है, सभी डिटेल्स आपको धीरे धीरे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। यहाँ पर अभी ssc द्वारा बताया गया कि कांस्टेबल जीडी में जो वैकेंसी होगी वो चौबीस हज़ार छः पाँच वैकेंसी होगी। तो अभी इसमें अपडेट होते रहेंगे तो वो डिटेल्स आता रहेगा तो मैं इन्फॉर्म करता रहूंगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सभी अपडेट्स मिलते रहेंगे और आप लोग अपनी स्टडी पर फोकस कीजिए। इन तीन सब्जेक्ट को आप तैयार कीजिए, आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। चाहे वो सीआईएसएफ का हो, सीआरपीएफ का हो, बीएसएफ का हो, सभी में ये तीन सब्जेक्ट कॉमन होते हैं सभी एग्जाम। तो चलिए फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बाकी कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछेगा, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। कोई अपडेट आएगा तो इन्फॉर्म कर देंगे। चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।